हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। तो मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज हम आपके साथ चर्चा करेंगे आपके अपने मासिक राशिफल के विषय में, या फिर ये कह सकते हैं कि मंथली राशिफल। और ये मंथली राशिफल जुलाई 2023 का है। दूसरी बात ये कि लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और अभी जो हम बात करने वाले हैं आपसे, वो जो सिंह लगन राशि के जातक हैं उनके राशिफल के विषय में बात करेंगे। और राशिफल पूरा होने के उपरांत हम आपको कुछ आसान और सरल उपाय भी बताएंगे ताकि आपको जो भी नेगेटिव रिजल्ट्स मिलने की संभावना बनती है इस महीने, वो दूर हो सके या उसमें कमी आ सके। तो प्रिय साथियों, ये जो मंथली राशिफल हम लाते हैं आपके लिए, उसके पीछे एक सबसे बड़ा उद्देश्य यही होता है कि जैसे मिरर में हम अपना चेहरा देखते हैं तो हमारे को चेहरे पर क्या कहाँ कमी है, क्या किस तरीके का मतलब कहीं कोई दाग है, धब्बा है या जो भी है, तो चेहरा क्लियर नज़र आता है, तो हमको पता लग जाता है चेहरे के बारे में। ये भी एक तरीके से हमारा मिरर है कि इसमें भी ग्रह जो चलते हैं गोचर में, रात दिन परिक्रमा कर रहे हैं, संचार कर रहे हैं अलग अलग राशियों में, अलग अलग नक्षत्रों में। तो जुलाई 2023 में जो ग्रहों की स्थिति रहेगी उस आधार पर जिस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावना बन रही है या बनेगी, उसी की चर्चा हम आपसे करते हैं कि भाई, तो ये एक तरीके से मिरर का काम इसलिए करता है कि जैसे हम मिरर में देख करके अपना पता लगा लेते हैं कि भाई हमको कहाँ पर क्या चीज़ की ज़रूरत है, कहीं कुछ लगा हुआ है तो उसको साफ़ कर लें। बिल्कुल इसी प्रकार ये राशिफल भी है कि राशिफल की चर्चा जब हम करते हैं तो सिर्फ यही उद्देश्य के साथ करते हैं आपके साथ कि आपको पहले से चीज़ों का एहसास हो जाए। और जब हमको पहले से किसी बारे में पता होता है तो हम मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाते हैं, उसकी तैयारी कर लेते हैं। ये इसका सबसे बड़ा एक एडवांटेज है। यही सोच करके हम ये राशिफल आपके सम्मुख लेकर के आते हैं प्रत्येक माह, या फिर जो वार्षिक राशिफल है उसकी बात अगर करें तो। मेरे प्रिय साथियों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप मेरे ठीक पीछे स्क्रीन पर एक चार्ट देख पा रहे होंगे जो डिस्प्ले करवाया हुआ है। ये हमने आपकी सुविधा के लिए कराया है ताकि आपको आसानी रहे ये देखने में कि कौन से घर में कौन से ग्रह बैठे हैं, कि कौन सा ग्रह किस ग्रह के साथ संबंध बना रहा है।
तो ये तो ग्रहों की स्थिति जो हमने दर्शाई हुई है इस चार्ट में, ये तो बहुत स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगी, देख करके आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन कुछ ग्रह ऐसे भी हैं जो अपना इस महीने राशि परिवर्तन भी कर रहे हैं। अब उनका जो राशि परिवर्तन है वो और बाकी ग्रहों की स्थिति से हम आपको संक्षेप में अवगत कराते हैं कि जुलाई 2023 में आसमान में ट्रांजिट में ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी। तो देखिए, सबसे पहले बात करेंगे हम सूर्य की, जहां पर तीन नंबर लिखा है, ये इलेवेंथ हाउस है। तीन नंबर मतलब मिथुन राशि, मिथुन राशि के लॉर्ड बुध हैं। तो सूर्य जो है अपनी सम राशि मिथुन में बुध के घर में विराजमान है एक आदर्श भाव में, और ये सत्रह जुलाई तक यहाँ रहेंगे। सत्रह जुलाई को ये अपना राशि परिवर्तन करके यहाँ से निकल करके और अपनी परम मित्र राशि कर्क में इनका प्रवेश होगा द्वादश भाव में। कर्क राशि के लॉर्ड जो हैं चंद्रमा होते हैं, जहाँ पर चार नंबर लिखा है वो कर्क राशि है, द्वादश भाव है, जहाँ पर बुध बैठे देख रहे हैं आप। तो सूर्य भी वहीं चले जाएंगे और बुध के साथ जाकर के बुध आदित्य राजयोग का निर्माण करेंगे ये, और महीने के अंत तक वहीं पर बने रहेंगे। अब बुध की बात कर लेते हैं। बुध जो हैं वो आठ जुलाई को अपनी स्वयं की राशि मिथुन से निकल करके अपनी शत्रु राशि कर्क में उनका प्रवेश होगा, और फिर ये वहाँ से आठ जुलाई से लेकर के पच्चीस जुलाई तक द्वादश भाव में अपनी शत्रु राशि कर्क में ही बने रहेंगे। और जब ये अपनी मिथुन राशि से जाएंगे निकल करके कर्क राशि में द्वादश भाव में, तो ये मार्गी और अस्तावस्था में होंगे उस समय। लेकिन तेरह जुलाई को ये पश्चिम में उदय हो जाएंगे। ये एक अच्छा रहेगा बुध के साथ, स्थिति अच्छी बेहतर हो जाएगी बुध की तेरह जुलाई से। लेकिन पच्चीस जुलाई को ये फिर अपना राशि परिवर्तन करेंगे और अपना राशि परिवर्तन करके ये अपनी मित्र राशि सिंह में इनका प्रवेश होगा, जो कि लगन भाव में है सिंह राशि। पांच नंबर जहां लिखा है वो लगन राशि, वो सिंह राशि है, और सिंह राशि के लॉर्ड सूर्यदेव हैं। तो बुध जो है वो सूर्यदेव के घर में चले जाएंगे लगन भाव में, और वहां पर दो ग्रह पहले से बैठे हुए हैं, मंगल और शुक्र, उनके साथ इनका संबंध बनेगा, त्रिग्रही योग बनेगा पच्चीस जुलाई से माह के अंत तक। अब बात कर लेते हैं मंगल और शुक्र की, जहां पर पांच नंबर लिखा है ये सिंह राशि है, लगन भाव है, सूर्य की राशि है, सूर्य के घर में मंगल और शुक्र विराजमान है। हालांकि शुक्र जो है यहाँ पर सात जुलाई को अपनी शत्रु राशि कर्क से निकल करके ये यहाँ आएंगे, अपनी शत्रु राशि सिंह में, शत्रु राशि में से निकल करके कर्क राशि में से आएंगे और शत्रु राशि सिंह में ही विराजमान होंगे मार्गी और उदय अवस्था में। लेकिन तेईस जुलाई को ये वक्री चाल चलना आरंभ कर देंगे सिंह राशि में ही, उल्टी चाल।
और महीने के अंत तक बने रहेंगे इसी राशि में। मंगल की बात कर लेते हैं। मंगल की ये परम मित्र राशि है, सिंह राशि, सूर्य उनके मित्र हैं। तो मंगल तो अपने मित्र के घर में लगन भाव में बैठे हुए हैं, मार्गी और उदय अवस्था में, तो मंगल बहुत अच्छी मजबूत पोजीशन में है। आगे बात करेंगे केतु के लिए। केतु तो बहुत समय से अपनी मित्र राशि तुला में बैठे हुए हैं। सात नंबर जहां लिखा है ये थर्ड हाउस है, तुला राशि है, शुक्र की राशि है, शुक्र इनके मित्र हैं और आने वाले कई महीनों तक भी अभी ये यहीं रहेंगे। और बात करेंगे शनिदेव की, जहां पर ग्यारह नंबर लिखा है, ये सप्तम भाव है, सेवेंथ हाउस, कुंभ राशि है, शनिदेव की अपनी राशि है। शनिदेव अपनी राशि में, अपने भाव में, अपने घर में बैठे हुए हैं, उदय अवस्था में और वक्री अवस्था में। जी हाँ, उल्टी चाल शनिदेव की चल रही है, ऐसे ही चलती रहेगी, इसी घर में ये बने रहेंगे पूरे जुलाई के महीने में। अब बात करते हैं अंत में राहु और गुरु की, बृहस्पति की। राहु और बृहस्पति एक साथ आप बैठे देख रहे हैं उनको मेष राशि में, जहां पर एक नंबर लिखा हुआ है। एक नंबर का मतलब है मेष राशि, मेष राशि के लॉर्ड मंगल। तो राहु और गुरु मंगल के घर में, मंगल की राशि में नवम भाव में बैठे हुए हैं और ये पूरे महीने इसी प्रकार बने रहेंगे, दोनों के दोनों ग्रह इस भाव में। हालांकि गुरु की तो ये मित्र राशि है, गुरु तो मार्गी और उदय अवस्था में अपने मित्र के घर में मित्र राशि में पूरे महीने इसी प्रकार बने रहेंगे। और राहु भी इसी में, इसी राशि में, अब उनकी ये शत्रु राशि है मेष राशि, वो भी पूरे महीने यहाँ बने रहेंगे, पहले से ही बने हुए हैं काफ़ी समय से, आगे कुछ महीने और भी यहाँ रहेंगे वो। लेकिन गुरु की जो इतनी अच्छी पोजीशन है, उनके जो शुभ रिजल्ट्स आपको मिलने थे जातकों को, उस पर कहीं ना कहीं राहु ने एक तरीके से ग्रहण लगा दिया है। और राहु और गुरु की जब भी युति होती है किसी भी जातक की कुंडली में, किसी भी भाव में, इसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता है, बहुत अशुभ स्थिति होती है, जातक को इसके नेगेटिव रिजल्ट्स ही मिलते हैं और उनके कारण जातक बहुत जीवन में परेशान भी होता है। यहाँ भी कुछ ऐसी प्रकार की स्थिति है, लेकिन आप घबराएं नहीं। अंत में हमने जैसा कहा है, आपको कुछ आसान और सरल रेमेडीज़ हम देने वाले हैं, वो ज़रूर आप करिएगा, आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। तो आइए, ये तो थी ग्रहों की स्थिति जिससे अभी आपको अवगत करा चुके हैं हम, जुलाई 2023 में जो रहने वाली है। अब हम आपसे बात करेंगे आपके राशिफल के विषय में। सबसे पहले बात करेंगे आपके करियर के विषय में कि आप सिंह लगन राशि के जातकों का करियर कैसा रहने वाला है जुलाई 2023 में। तो साथियों, करियर आपका अच्छा चलेगा, विशेष रूप से 1 जुलाई से और 23 जुलाई तक, 23 दिन इस महीने में बहुत अच्छा रहेगा। शुक्र और मंगल के कारण एक राजयोग का निर्माण हो रहा है, बहुत अच्छा भाग्य का भी आपको सपोर्ट मिलेगा और आपके कार्य समय पर पूरे होंगे और आपकी जो स्थिति है अपनी अपने कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छी और मजबूत रहेगी।
और आपको कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी, कुछ ऐसे अवसर मिलेंगे कि आपको उनका ज़रूर लाभ लेना चाहिए। हम तो यही कहेंगे। कहने का भाव यही है कि आपका जो वर्क स्फीयर होगा, यानी कि जो भी आपका जॉब है या आप व्यापार करते हैं, उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति आप करेंगे। और साथ ही साथ ये तो रहेगा, पर्सनैलिटी आपकी बहुत आकर्षक, एक तरीके से आकर्षक पर्सनैलिटी रहेगी, काफ़ी इन्फ्लुएंसिव पर्सनैलिटी रहेगी। लोग आपकी पर्सनैलिटी पर, आपके व्यक्तित्व की ओर आकर्षित भी होंगे। तो करियर की स्थिति तो बहुत अच्छी दिखती है प्रोफेशन में, और कोई ना कोई पदोन्नति के भी अवसर आपको मिल जाए तो कोई सरप्राइज वाली बात नहीं है जुलाई के महीने में। अब बात करेंगे आपकी इनकम को लेकर के। देखिए, जितनी इनकम आपकी होगी 1 जुलाई से लेकर 25 तारीख तक, 25 जुलाई तक, उससे कहीं अधिक आपके द्वारा खर्चे होंगे। तो खर्चों को आपने अपने नियंत्रण में रखना है, विशेष रूप से 25 जुलाई तक। इस बात का ध्यान रखें। इनकम के साथ साथ 4 पैसे की इनकम है तो 6-7 पैसे का खर्चा होगा। और 25 जुलाई से आपको इनकम के साथ साथ आप सेविंग भी अच्छी करेंगे, 25 जुलाई ऑनवर्ड्स फिर आपकी सेविंग्स अच्छी होंगी, खर्चों पे आपके नियंत्रण भी रहेगा। जहां तक सुख सुविधाओं का प्रश्न है, देखिए प्रॉपर्टी से संबंधित कोई अगर आपका मामला अटका पड़ा है, पेंडिंग पड़ा है, उसको फाइनल कर लीजिए। बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा रहने वाला है, उसमें आपको कुछ अच्छा बेनिफिट मिल सकता है। कोई प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते हैं या कोई खरीदना चाहते हैं, उसके लिए ये बहुत अच्छा अवसर है, तो आप ऐसा कर सकते हैं इस महीने में। दूसरी बात यह भी है कि कोई वाहन आदि की अगर इच्छा है खरीदने की, वो भी आसानी से आपके लिए हो जाएगा अगर आप चाहेंगे तो। तो सुख सुविधाओं का तो आपके लिए अच्छा लाभ है इस महीने, उसका लाभ तो आपको मिलना तय है जो दिख रहा है ग्रहों के आधार पर। अब बात करते हैं आपसे प्रेम संबंधों को लेके कि भाई प्रेम सम, जहाँ तक प्रेम संबंधों का प्रश्न है तो हम आपको बता दें कि प्रेम संबंधों को लेकर के कोई ज़्यादा प्रोग्रेस आपके केस में, सिंह लगन राशि के जातकों के केस में होती नहीं दिख रही है। बस ऐसा ही है कि वैसे तो आप काफ़ी रोमांटिक मूड में रहेंगे, रोमांस तो आपके अंदर भरा रहेगा, लेकिन ये जो रोमांस होगा ना, दो चीज़ें होती हैं, एक ये होता है कि आप किसी को सच्चे दिल से प्यार करते हैं और एक ये होता है कि आप <clears throat> वो चीज़ें नहीं होती हैं, बस उसके लिए आप एक दूसरे नज़रिए से उसको लेते हैं, दूसरे तरीके से, एंजॉय करने के तरीके से कि बस एंजॉय करना है और कुछ नहीं। शादी विवाह का कोई योग है नहीं इस महीने, तो अगर आप कोशिश करेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त नहीं होगी। आगे बात करते हैं वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे। वैवाहिक संबंधों के विषय में बता दें कि वैवाहिक संबंध जो हैं पचास परसेंट आपके कुछ अच्छी स्थिति में रहेंगे, पचास परसेंट थोड़ा सा डाउन स्थिति में रहेंगे। यानी कि जब आपस में वाद विवाद होगा, कहा सुनी होगी, तो ऐसा लगेगा कि पता नहीं जाने क्या हो गया और क्या हो जाएगा, लेकिन शुक्र उसको संभाल लेंगे। शुक्र बाद में एकदम ठंडा, लोग भी देख करके हैरान होंगे कि सुबह तो इतनी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें आ रही थी, इतनी ज़ोर ज़ोर से लड़ रहे थे, अब ये शाम को सैर कर रहे हैं। तो कुछ ऐसे हालात रहेंगे आप सिंह लगन राशि के जातकों के जीवन में जुलाई 2023 में, वैवाहिक जीवन में। आगे बात करते हैं पारिवारिक संबंधों की। प्रिय साथियों, पारिवारिक संबंध भी जो हैं, मैं आपको बता दूं, अच्छे रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है किसी तरीके की, सामान्य रहेंगे, सामान्य ढंग से चलते रहेंगे और प्यार भी बना रहेगा, किसी प्रकार की कोई समस्या हमें नहीं दिखती। और पच्चीस जुलाई के बाद, पच्चीस जुलाई के बाद आपके जो अपने घर के लोग हैं उनका आपको एक बड़ा सपोर्ट आपको मिल सकता है। अगर आप कोई नया कार्य स्टार्ट करना चाहते हैं या कोई भी ऐसा कार्य करना चाहते हैं तो उसमें आपको बहुत अच्छा सपोर्ट मिल सकता है, जिसके दम पर आप आगे बढ़ सकते हैं, अपना कार्य स्टार्ट कर सकते हैं, कोई भी कार्य आपके मतलब करियर से रिलेटेड। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स की कि भाई पढ़ाई कैसी रहेगी। देखिए, पढ़ाई में दिक्कतें तो काफ़ी आएंगी, परेशानियां तो कम नहीं दिखती हैं, परेशानियां तो रहेंगी, लेकिन उसके बावजूद भी आप अपनी स्टडी को जारी रखेंगे और उन परेशानियों का सामना करते हुए भी आप अपनी परेश मतलब उनकी परवाह ना करते हुए परेशानियों की आप अपनी तरफ से लगे रहेंगे और ये अच्छा कदम है, लगे रहना भी चाहिए। और यही चीज़ आपकी आपको परीक्षाओं में और वैसे अच्छे रिजल्ट दे जाएगी, अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो जाएगी। संतान की बात करें तो संतान की ओर से भी हम आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, संतान को जो भी परिणाम प्राप्त होंगे, मतलब पॉजिटिव रिजल्ट्स, वो उनको उसमें मेहनत कुछ अधिक करनी पड़ेगी। हालांकि जितनी मेहनत करेंगे, जितने प्रयास किए करेंगे, उसके अनुसार तो परिणामों की प्राप्ति नहीं होगी, लेकिन फिर भी बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे जरूर। शर्त यही है कि प्रयास, एफर्ट अपने करते रहना है ईमानदारी के साथ। सेहत की बात कर लेते हैं। देखिए, सेहत जो है वो थोड़ी सी प्रभावित रहेगी और सामान्य या सामान्य से नीचे रहेगी, तो आपको अपनी सेहत का संभाल रखना है। तो ये मेरे प्रिय साथियों था आपका राशिफल। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको करना क्या है। एक तो हनुमान जी की पूजा नियमित रूप से जरूर करें। हनुमान जी की पूजा आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। और अब मंगलवार के दिन लाल वस्त्र जहां तक हो सके पहने, ये अच्छा रहेगा आपके लिए। और इसके अतिरिक्त साथियों, चाहे वो स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो जो भी हैं, एक आप अपने मस्तिष्क पर केसर का तिलक और नाभि पर केसर का तिलक और जिह्वा पर जरूर लगाएं नित्य प्रतिदिन स्नान आदि से निवृत्त होकर। और जो स्टूडेंट्स हैं, माँ सरस्वती जी की पूजा भी जरूर करें और करते रहें अभी आगे आने वाले कुछ महीनों तक, विशेष रूप से अक्टूबर तक। अगर और अच्छे बेटर रिजल्ट्स आप चाहते हैं तो माँ सरस्वती जी की पूजा करें, सिंह लगन राशि के जो जातक हैं। और साथ में दुर्गा सप्तशती का अर्गला स्तोत्र करना ना भूलें और माँ दुर्गा जी की आरती, बस इतना काम जरूर करें, बाकी सारे काम आपके सिद्ध होंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप सिंह लगन राशि के जो जातक हैं उनका मंथली राशिफल जुलाई 2023 का। आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका लाभ ले सकें। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी हमारे एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस बनते हैं उन सभी की नोटिफिकेशन, सर्वे सारे वीडियोस समय रहते आप तक सीधे तौर पर पहुंच सकें, तो आपको करना है बेल आइकन को प्रेस। इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को यहाँ विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी इजाज़त चाहेंगे। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत सहृदय धन्यवाद। जय माता दी।